Hello and welcome again students, I am Geeta Negi from Navjyoti Global School Mohna. So student, आज हम पढ़ेंगे क्लास फोर्थ की मैथ्स, ठीक है। चैप्टर है हमारा फोर्थ, tick tick tick, ठीक है। तो टिक टिक आपको कहाँ सुनाई देता है? जो वॉच होती है ना उसमें सुनाई देता है ना, जो क्लॉक होती है इतनी बड़ी सी उसमें, ठीक है। तो उसी के बारे में आज पढ़ेंगे। आपने देखा होगा वॉच में क्या होती है, जो सुई होती है कितनी होती है, थ्री सुई होती है, एक मिनट, एक hour and in second, second minute and hour की, ठीक है। जो सेकंड की होती है पतली सी लंबी सी होती है, और सेकंड की उससे सॉरी सेकंड की पतली सी लंबी सी होती है, मिनट की थोड़ा मोटी होती है, वो इससे छोटी होती है, और जो आवर वाली होती है वो सबसे छोटी होती है, ठीक है। तो हम उसी के बारे में पढ़ेंगे। प्रैक्टिस टाइम है, सीधे ऊपर वाला पढ़ लीजिएगा, ठीक है। प्रैक्टिस टाइम से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है three friends read time from a clock, who is right. अब तीन फ्रेंड्स हैं, वो क्या कर रहे हैं, चीकू, बिट्टू एंड पिंकी हैं, वो क्या कह रहे हैं, क्लॉक को देख के टाइम बता रहे हैं। अब हमें बताना है कि कौन इसमें से राइट है, ठीक है। फर्स्ट चीकू, सेकंड बिट्टू की टेबल है एंड थर्ड पिंकी की टेबल है, ठीक है। तो अब ये वाले में देखेंगे आप, इसमें क्या दिख रहा है कि सिर्फ मिनट और आवर वाली हमारी सुई दी दे रखी है, ठीक है। ये जो छोटी वाली है मैंने कहा था वो क्या है, आवर वाली, और ये जो लंबी वाली है वो मिनट वाली है हमारी, ठीक है। तो अब चीकू बोल रहा है ट्वेल्व ट्वेल्व थ्री ओ क्लॉक हो रखा है, और बिट्टू बोल रहा है ट्वेल्व फिफ्टीन ओ क्लॉक हो रखा है, और पिंकी बोल रही है थ्री ओ क्लॉक हो रखा है, ठीक है। तो राइट टाइम क्या है, जो ये है, जो छोटी वाली है वो आवर वाली है, यानी कि थ्री हो गया, ठीक है। वो थ्री में है तो थ्री, अभी थ्री बजे हैं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा थ्री, और सीधे बारह में गई है तो हमारे क्या लगता है कि थ्री ओ क्लॉक हो रखा है। तो कौन राइट है, पिंकी राइट है। इसी तरीके से नेक्स्ट देखेंगे हम, चीकू बोल रहा है सेवन ट्वेंटी फाइव हो रखा है, बिट्टू बोल रहा है फाइव सेवन हो रहा है, और पिंकी बोल रही है फाइव थर्टी फाइव हो रखी है, ठीक है। तो कितना हो रहा है, ये है हमारी छोटी वाली आवर वाली, तो कितने में है, फाइव में, तो ये तो ठीक ही हो गया। और ट्वेल्व से वन तक कितने मिनट होते हैं हमारे, फाइव मिनट। तो इसी तरह से सब में फाइव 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 तक ही, तो यहाँ तक सिक्स तक क्या हो जाते हैं, थर्टी मिनट हो जाते हैं, और सेवन तक थर्टी फाइव, तो कितने हो गए हमारे फाइव थर्टी फाइव। तो इसमें भी पिंकी राइट है। नेक्स्ट है हमारी नेक्स्ट वॉच है सेवन फिफ्टीन हो रहे हैं, इसमें भी कौन राइट है, पिंकी ही राइट है। तो इस तरीके से आप करेंगे इसको। नेक्स्ट चलते हैं, show the following times in the clock. जो यहाँ पे टाइम दिया है ना, अब आपको क्या करना है, इसको इन क्लॉक पे शो करना है, ठीक है। तो आप कैसे करेंगे, ये थ्री टेन हो रखा ना, थ्री टेन भी बताया था, ट्वेल्व से फाइव वन में जाएगी तो सेकंड वाली तो कितने मिनट वाली तो कितने हो गए, फाइव मिनट जाते हैं। तो क्या करेंगे हम, थ्री टेन बताना है तो थ्री में छोटी वाली आ जाएगी और टेन यानी कि टू के यहाँ पे टेन आ जाएगा, तो अब इस तरीके से शो करेंगे। सिक्स फोर्टी सिक्स तो ये हो जाएगा तो थोड़ा हमारा क्या आ जाएगा, टेढ़ा आ जाएगा क्योंकि सिक्स थर्टी से ज़्यादा हो गया ना, तो सिक्स फोर्टी बनाना है, थर्टी थर्टी यहाँ आया हमारा, थर्टी फाइव फोर्टी, ठीक है, तो ये मिनट वाली ऐसे बनेगी। Four fifty three sorry four forty five, तो आप ये इसमें शो कराएंगे। इसी तरीके से नेक्स्ट है हमारा, इसमें टू ट्वेंटी वो करना है आपको, इसमें three fifteen and seven thirty five, ठीक है। टू ट्वेंटी कैसे करेंगे आप, टू ये हो, टू ये हो गया, दिख नहीं रहा है, बड़ा बना देती हूँ, टू और ट्वेंटी यानी कि फोर में आ जाएगा इस तरीके से। थ्री फिफ्टीन, थ्री और ये भी फिफ्टीन भी इसी में आ जाएगा। सेवन फोर्टी फाइव, सेवन ये आ गया यहाँ पे हमारा, सिक्स के बाद सेवन थर्टी फाइव और यहीं पे वो मिनट वाली मिनट वाली भी आ जाएगी, ठीक है, इस तरीके से। Do you like sky watching, if yes then this one should interested you, ठीक है। आप लोगों को स्काई देखना अच्छा लगता है तो आप लोगों को अगर अच्छा लगता है, इंटरेस्ट है तो आपको ये सब चीज़ें में मज़ा आएगा। At what time do the sunrise at your place, अब आपके प्लेस में जब सनराइज होता है, ठीक है, वो टाइम लिखना है आपने, जैसे सिक्स ओ क्लॉक को हो गया मॉर्निंग में, सिक्स थर्टी में हो गया, वही आपको यहाँ पे वो भी करना है, शो भी करना है, ठीक है। जैसे मैंने लिख दिया कि सिक्स सुबह की मॉर्निंग में सिक्स में हुआ तो सिक्स और यहाँ ट्वेल्व में जाएगा, ठीक है। ऐसे when does the sunset, sunset कब होता है तो वो हो सकता है आपका फाइव थर्टी में, सिक्स थर्टी में, ठीक है। इस तरीके से आप इसमें शो भी कर सकते हैं। सिक्स थर्टी, सिक्स थर्टी लिख दिया तो आप क्या करेंगे, सिक्स थर्टी इसमें वो शो भी करेंगे। Does the sunrise and sunset at the same time every day, same time में होता है नहीं, क्यों मंथ में क्या होता रहता है, जैसे जैसे हमारे मंथ होते हैं अलग अलग टाइम का अलग अलग, कभी सिक्स थर्टी में हो जाता है, कभी सिक्स में ये हो जाता है, कभी फाइव थर्टी में, कभी फाइव में भी, ठीक है। तो इस तरीके से हो जाता है, इस तरीके से आप इनको करेंगे। Look at a newspaper and see the time of sunrise and sunset is different. आप लोगों को न्यूज़पेपर देखिएगा, उसमें आपको पता चल जाएगा sunrise sunset different different time में होते रहता है। अब हम नेक्स्ट है find out how long will it take the minute hand to move from. अब मिनट यहाँ पे कुछ क्लॉक दी गई है, उसमें बताना है आपको कि कितने मिनट में वो उसने मूव किया होगा, ठीक है। वहाँ से जिस टाइम जहाँ पे है वहाँ से मिनट मिनट वाली जो सुई होती है उसने कितना टाइम लगाया होगा, ठीक है? तो जैसे फ़र्स्ट वाला देख रहे होंगे आप तो यहाँ पे कहाँ पे है? थ्री के, थ्री और फोर के बीच में और सेवन में चली गई है। और यहाँ कहाँ चली गई? बीच में ही है, लेकिन यहाँ कहाँ चली गई? टेन में। तो कितने मिनट हो गए? तो यहाँ से यहाँ फाइव फाइव, टेन और ये फिफ्टीन। तो यहाँ पे कितने लिखेंगे आप? फिफ्टीन मिनट के बाद वो वहाँ पे चली गई है। फिफ्टीन मिनट जब उसने लिए, उसके बाद बी वाला तो अभी कहाँ है? फोर फोर ओ क्लॉक हो रखा, अब कहाँ चली गई? सॉरी, पहले कहाँ थी? फोर और थ्री के बीच में यहाँ एट में थी और अब यहाँ कहाँ चली गई? फोर ओ क्लॉक हो गया। तो कितने मिनट लगे उसे? फाइव, टेन, फिफ्टीन और ये ट्वेंटी। तो आप इस तरीके से यहाँ पे क्या लिखेंगे? Twenty minute. इसी तरीके से नेक्स्ट है आपका, इसमें उसने लिए टेन मिनट। आप देख रहे होंगे पहले कहाँ थी वो? सिक्स सिक्स फाइव में थी और फिर क्या चली गई? सिक्स फिफ्टीन में। तो उसमें बीच में टेन मिनट का। और नेक्स्ट वाला ये आप खुद से करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। Draw where the hand will be will be. अब आपको बता ड्रॉ करना है इसमें, ठीक है। Twenty minute after six o'clock, twenty minute after, ठीक है। तो क्या करेंगे आप? ट्वेंटी मिनट आफ्टर के लिए आप क्या करेंगे? इस तरीके से करेंगे आप। सिक्स, छोटी वाली सिक्स सिक्स और सेवन के बीच में होगी और ये फोर में, ठीक है। आफ्टर यानी कि पहले सिक्स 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 ओ क्लॉक के आफ्टर, इस तरीके से आप करेंगे इसको, ठीक है। नेक्स्ट आप करेंगे एट ओ क्लॉक वाला, आप यहाँ जाएगा आपका ये और इस तरीके से, ठीक है। यहाँ आप करेंगे सेवन में ये और सेकंड मिनट वाली यहाँ, इस तरीके से। इसमें करना है आपको फाइव और ये आ जाएगा आपका थ्री के उसमें, इस तरीके से आप इसको करेंगे। How long your does your school assembly take, आपकी स्कूल असेंबली कितने मिनट तक चलती है वो आपको लिखना है। जैसे कहीं थर्टी मिनट की चलती है, कहीं फोर्टी फाइव मिनट की चलती है, तो आप क्या लिख सकते हैं, फोर्टी फाइव मिनट भी जब आपकी चलती है तो आप इस तरीके से इसमें लिख सकते हैं। ऐसे आपका लंच टाइम, लंच ब्रेक जो होता है वो कितने, कितना टाइम होता है, जैसे फिफ्टीन मिनट होता है किसी का, ठीक है, किसी का थर्टी मिनट का होता है, तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। ऐसे गेम का पीरियड कितने कितने कितना लॉन्ग चलता है आपका, फोर्टी फाइव मिनट लिख सकते हैं आप, जितना आपका चलता है वो लिख सकते हैं। Is it the same as all the other period, ऐसे अदर पीरियड भी आपके सेम चलते हैं? यस, सारे पीरियड हमारे सेम ही चलते हैं। तो इस तरीके से आप लोग करेंगे, ठीक है। उसके बाद है how many minutes can these activities take, make a guess and then check at home. आपको क्या करना है, पहले गेस करना है एंड फिर चेक करना है क्या कि आपके इन एक्टिविटीज़ को करने में कितना मिनट लगता है। जैसे boiling one litre milk, one litre milk boil करने में कितना टाइम लगता होगा, फाइव से सिक्स मिनट लग सकता है। आप लोग फिर उसको चेक करके देख सकते हैं, जब आपकी मम्मा मिल्क बॉईल करती है तो उस टाइम आप देख सकते हैं टाइमर लगा के कितने टाइम में वो हुआ। ऐसे फिलिंग ऑफ़ बकेट तो उसमें भी थ्री से फोर मिनट में बकेट भर जाती है। स्वीपिंग your room room की सफ़ाई जब आप लोग करते हैं तो कितने टाइम में होती है? एट से टेन मिनट में हो जाता है और ये आप लोग करके भी देख सकते हैं। ऐसे एक्टिविटी टाइम है। In one minute how many times can you आप वन मिनट में कितने टाइम्स ये कर सकते हैं? स्नैप your finger जो आप चुटकी बजाते हैं वो कितने कर सकते हैं आप? ठीक है? आप वन मिनट में आपने देख, देखना है कि आप वन मिनट में कितने टाइम कर सकते हैं। ठीक है? कितनी बार कर सकते हैं? How many times ठीक है? थर्टी फिफ्टीन मिनट फिफ्टीन टाइम्स इस तरीके से आप कर सकते हैं। स्किप और रोप जो आप रस्सी कूद खेलते हैं, वो वन मिनट में आप कितने कर सकते हैं? थर्टी ट्वेंटी या थर्टी फाइव कोई ज़्यादा भी कर सकता है इससे। जंप एंड एंड डाउन जो कूदना, कूद सक, कूदते हैं आप लोग, ठीक है? जंप करना, वो आप कितने मिनट कर सकते हैं? ऐसी एक और आपको खुद से यहाँ पे फिल करना है तो आप क्या कर सकते हैं? आई ब्लिंकिंग कितने टाइम, कितने कितने बार कर सकते हैं, वो आप इसमें लिखें, ठीक है? ऐसे फिर here is another challenge for you आपके लिए कुछ और चैलेंज भी है how long can you क्या आप कितने लॉन्ग टाइम तक इसको कर सकते हैं। स्पीक नॉन स्टॉप कितने टाइम तक आप बोल सकते हैं, ठीक है? तो आप टाइमर लगा लीजिए, फिर बोलना स्टार्ट कीजिए। जैसे आप बोलना बंद करेंगे टाइमर भी ऑफ़ कर दीजिए कि कितने मिनट तक आपने किया। नॉन स्टॉप बोले आप। Stand on one leg one leg पे स्टैंड कितने टाइम तक रह सकते हैं, ठीक है? वो भी आप टाइमर में कर सकते हैं। Sing ah without a break आ करना है आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है? आप टाइमर लगा लीजिए, उसमें टाइम देखिए कितनी देर तक आपने आ ऐसे बोला, ठीक है? फिर वो टाइम आप यहाँ पे लिख सकते हैं। How long do you take to run a fifteen minute race कितने कितने वो कर रहे हैं, ठीक है? Collect fifty pebbles from the ground ground से पेबल्स जो आप कंकड़ होते हैं वो कितने कितने टाइम में आपने कलेक्ट किए? काउंट वन टू हंड्रेड कितने टाइम में किए, ठीक है? काउंट वन से हंड्रेड तक काउंट कीजिए, फिर टाइम देखिए इस तरीके से, ठीक है? ऐसे करिए आप। Look around you and list in activities that take about one hour to complete जो आप, आपको अपने आसपास देखना है कि आप कौन कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जिसको आप वन आवर में कंप्लीट कर सकते हैं। जैसे टू कुक फ़ूड खाना वन आवर में बन जाता है, ठीक है? ऐसे वॉचिंग कार्टून शो वो एक वन आवर लगता ही है उसमें भी। टू फिनिश होमवर्क होमवर्क करने में भी टाइम लगता ही है। Play match to get ready for party तो इन सब चीज़ों में बहुत टाइम लगता है तो हम वो ये सारी चीज़ एक्टिविटीज़ लिख सकते हैं। How long does it take to cook dinner at home to तो कितने में टाइम में बन जाता होगा आपके घर में जो खाना बनता है डिनर बनता है, ठीक है? More than one hour an hour less than an hour ठीक है? तो जहाँ तक वन आवर से ज़्यादा ही टाइम लगता है तो आप मोर देन एन आवर लिख सकते हैं, आवर में टैग कर सकते हैं। Ask your father if he can cook as fast as your mother does does. तो अब आपको अपने फादर से पूछना है कि वो क्या आपकी मदर से जल्दी खाना बना सकते हैं, अगर यस तो यस, नो तो नो, आप ये खुद से लिख सकते हैं। Which game take less than an hour to finish, जो ऐसे गेम्स के नेम लिखने हैं जो आप वन आवर से कम में फिनिश कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे आपका लूडो हो गया, स्नैक हो गया, तो ये सब थिंग, ये सब वो आप लोग लिख सकते हैं जो आप वन आवर से कम में कंप्लीट कर सकते हैं। How long does a football match take, football match कितने टाइम का होता है, कितने लॉन्ग होता है, तो नाइन्टी मिनट का होता है। इस तरीके से आप इसको करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, मैंने कुछ ही आपके लिए बना रखा है इस तरीके से, ठीक है। क्वेश्चन मैंने उतार, क्वेश्चन आंसर उतार दिए, मैं आपको समझा रही हूँ। Mark this in the correct order on Muniya's time line. जब आप मुनियास की डायरी उसमें पढ़ेंगे नेक्स्ट आगे को, तो उसमें आप इस तरीके से देखेंगे उसने डायरी के अलग अलग पेज किए थे, ठीक है। उसकी हमने क्या कर दिया, टाइम लाइन बना दी, ठीक है। जैसे फाइव थ्री तो फाइव टू थाउजेंड फाइव को उसकी जो सिस्टर थी वो बॉर्न हुई थी, ठीक है। इस तरीके से हमने लिख दिया। Fifteen nine two thousand five first tooth आया था उसकी सिस्टर का। Ten eleven two thousand five को सेटअप किया था उसने पहली बार। ट्वेंटी इलेवन ट्वेंटी फाइव को स्टार्टेड ट्रैवलिंग, ठीक है। तो उसने थोड़ा बहुत वो घुटनों से चलना स्टार्ट किया था। Five one two thousand six को stood up, five nine two thousand six ate banana, उसने फर्स्ट टाइम बनाना उस दिन खाया था, ठीक है। इस तरीके से आप टाइमलाइन आप लोग इस तरीके से आंसर उसका कर सकते हैं। How old was Muniya when she first set up, जब थी तो कितने में, एट मंथ्स में फर्स्ट सेटअप किया था उसने। She got her first tooth, first tooth कब आया था उसका, सिक्स मंथ में, ठीक है। मुनिया उसकी सिस्टर का नाम मुनिया था, ठीक है, रानी की जो सिस्टर थी। Now write which date this stand for, अब हम इन डेट्स को कैसे लिख सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से। तो five five two thousand six को ये तो शॉर्ट फॉर्म लिखा है ना, तो हम इसको किस तरीके से लिखते हैं, फाइव तो फाइव ही आ जाएगा और मंथ हमारा कौन सा है, फाइव, यानी कि जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई। तो आप क्या करेंगे, इसकी जगह पे क्या लिख देंगे, मई, एंड सिक्स को शॉर्ट में लिखा है तो हम क्या लिखेंगे, पूरा टू थाउजेंड सिक्स लिख लेंगे। इस तरीके से हम इसको फुल फॉर्म में लिखेंगे इसकी, ठीक है। तो twenty five two thousand six यानी कि ट्वेंटी फाइव कौन सा मंथ होता है, मई, एंड टू थाउजेंड सिक्स को हम पूरा लिखेंगे। ऐसे ही seven six two thousand six, ठीक है, तो सेवन हो गया, सिक्स कौन सा मंथ होता है, June, and two thousand six को हम इस तरीके से लिख लेंगे, ठीक है। तो जैसे आज की डेट है, आज की डेट क्या है, ट्वेंटी सिक्स सॉरी ट्वेंटी सिक्स फिर आ गया हमारा फाइव ज़ीरो ट्वेंटी वन। जब हमें इसे फुल फॉर्म में लिखना होगा तो हम क्या लिखेंगे? ट्वेंटी सिक्स, अभी फाइव है तो क्या हो गया? मई टू थाउज़ेंड ट्वेंटी वन। इस तरीके से हम इसको करेंगे, ठीक है? नेक्स्ट चलते हैं हम। Write this dates in numbers. अब हम क्या करना है? इनको नंबर्स में लिखना है। अभी हम क्या कर रहे थे? उनकी फुल फॉर्म में लिख रहे थे। अब हमें इसको क्या करना है? शॉर्ट फॉर्म्स में करना है। जैसे one June two thousand six, तो वन वन तो वन का ही आ जाएगा। जून कौन सा मंथ होता है? जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून। तो जून क्या आ जाएगा हमारा six and two thousand six को हम क्या करेंगे? सिर्फ़ इतना ही लिखेंगे पीछे का हिस्सा, ज़ीरो सिक्स। ऐसे thirty May two thousand six को थर्टी फाइव टू सिक्स, इस तरीके से आप करेंगे। Ten August two thousand seven को टेन अगस्त कौन सा मंथ होता है हमारा? एट नंबर्स में कहाँ पे आता है? एट्स में आता है, तो फिर उसके बाद सेवन, इस तरीके से हम करेंगे। How many days will Atif spend at his nani's place? जब आप आतिफ की वो पढ़ेंगे, लेटर पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा तो कितने दिन रहा वहाँ, फिफ्टीन डेज। इस तरीके से आप इसको करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है how long did it take the letter to reach from Ajmer to Nagpur? कितने टाइम में पहुंचा? तो कितने टाइम में पहुंचा? फाइव डेज में, ठीक है। तो फिल इन द टेबल है, यहाँ पे कुछ डेट दिए हैं, नंबर ऑफ डेज लिखने हैं। जब आप सबानास का और आतिफ का वहाँ हॉलीडे वाला लेटर वाला चैप्टर पढ़ेंगे तो लेटर पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा, ठीक है। अभी मैं इनकी एक्सरसाइज बता रही हूँ सीधे। सबानाज हॉलीडे तो कब से थी वो? One six two thousand six, यानी कि सिक्स कौन सा मंथ होता है हमारा? फाइव वाला मई हो गया, June. One June two thousand six से nine eight two thousand six, यानी नाइन अगस्त, एट अगस्त हुआ टू थाउजेंड सिक्स तक। उसके हॉलीडे कितने दिन मनाए उसने? Seventy days, number of days में लिखना है, ठीक है। इस तरह Atif holiday one five two thousand six, twenty nine six two thousand six, तो उसने कितने दिन बिताए? सिक्सटी डेज। इस तरीके से आप करेंगे। नेक्स्ट है which long holiday do you get in school, fill the table. अब आपके जो होते हैं स्कूल में, ठीक है, तो इस साल भी आपको कोरोना चल गया, जो लास्ट ईयर था आपका उसमें भी क्या हुआ था आपका कोरोना हो गया, उससे पहले का हमने लिख रखा है 2019 का, ठीक है, तब आप लोग स्कूल गए थे तो तब का लिखा है summer holiday dates from to, कब से होती हैं? One six two thousand nineteen and thirty six two thousand nineteen, यानी कि एक जून से पड़ी थी आपको तो थर्टी जून तक, ठीक है, तो थर्टी डेज का ये तो सीधे हो गया। विंटर ब्रेक, विंटर ब्रेक कम होता है हमारे वहाँ, तो one January two thousand twenty five one five January तक, वन जून से फाइव जनवरी, सॉरी फिफ्टीन आ जाएगा यहाँ पे, फिफ्टीन जनवरी, तो कितना हो गए? Fifteen days. Holiday after the exam, exam के बाद जो आपका हॉलीडे होते हैं, ठीक है, ट्वेंटी थ्री March and thirty March तक। तो कितने हुआ? सेवन डेज़ उनमें से। समर हॉलीडेज कितने हुए आपके? थर्टी डेज़ का, ठीक है? जो समर सबसे लॉन्ग वाला हॉलीडे होता है, कौन सा होता है? समर हॉलीडे होता है, ठीक है? इस तरीके से आप इसको लिखेंगे। नेक्स्ट चलते हैं कंप्लीट the chart complete करना है आपको एक उसी से लिया है वर्कशीट से, ठीक है? आपने देखा होगा एक तो ट्वेल्व आवर वाली क्लॉक होती है होती है नहीं होती है? और एक क्या होती है? ट्वेंटी फोर आवर वाली क्लॉक होती है। जब आप लोग ट्रेन वगैरह में ट्रैवल करेंगे तो आपको पता चलेगा वहाँ क्या होती है? ट्वेंटी फोर आवर वाली क्लॉक चलती है, ठीक है? तो जैसे हमारे वहाँ होती है ना, हमारे घर में क्लॉक होती है, उसमें क्या होता है? वन से ट्वेल्व तक ही होता है। और जो हम जब वहाँ जाते हैं, ठीक है, ट्रैवल करते हैं तो उसमें होता है ट्वेंटी फोर आवर वाली, ठीक है। जैसे हमारे वन के बाद ट्वेल्व के बाद फिर वन स्टार्ट हो जाता है और वहाँ क्या होता है, ट्वेल्व के बाद थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, तो वो ट्वेंटी फोर आवर तक ऐसे चलती है, ठीक है। फिर जाके उनका वन स्टार्ट होता है। तो ये है आपका टाइम बता रखा है, उसी को देखना है। Time by your watch twelve hour clock and ये ट्वेंटी फोर आवर वाली। जैसे जब हमारे यहाँ वन वन ओ क्लॉक आफ्टरनून होगा तो क्या हो जाएगा, थर्टीन आवर्स हो जाएँगे उसमें, ठीक है। हम वन के बाद सीधे कहते हैं ना कि वन ओ क्लॉक हो गया तो वो क्या हो जाएगा, थर्टीन, ठीक है, थर्टीन ओ क्लॉक। ऐसे two two clock in afternoon तो फोर्टीन आ जाएगा, थर्टीन के बाद फोर्टीन ही आएगा, थ्री का फिफ्टीन, थ्री थर्टी का five thirty, six o'clock evening का एटीन, ठीक है, ट्वेल्व ओ क्लॉक का रात में तो वहाँ पे क्या जाएगा, ट्वेंटी फोर आवर्स आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप करेंगे। जैसे हमारी वॉच होती है ना, ऐसे होती है ये two three four five six seven, ये तो यहाँ पे क्या आ जाएगा पूरा टोटल ट्वेल्व तक ये आ जाती है, ठीक है। उनमें क्या होता है, ट्वेंटी फोर आवर वाली होती है। ऐसे ही नेक्स्ट लास्ट है आपका, you must have noted to to noted the time of sunrise and sunset right here using A M and P M. A M और पी एम में आपको लिखना है, ठीक है। जैसे सनराइज होता है तो सुबह होता है ना, तो सुबह क्या होता है हमारा ए एम, जो रात के ट्वेल्व ओ क्लॉक होता है उसके बाद क्या हो जाता है हमारा ए एम लग जाता है रात के बारह बजे के बाद। और जो दिन का दिन का आफ्टरनून में जब आपका बारह बजते हैं उसके बाद क्या हो जाता है, पी एम हो जाता है। तो सनसेट क्या किसमें होगा हमारा, पी एम में होगा, ठीक है। सनराइज ए एम में हो जाएगा सुबह के मॉर्निंग में, और जो सनसेट होगा हमारा पी एम में हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप इसको करिएगा।